आप देख रहे हैं भारत प्लस देश की बाप नमस्कार भारत प्लस में आपका स्वागत हैं किर्किट अनिश चिक्ताओं का खेल हैं यह हरवार कहा जाता है और देखा में जाता है ऐसा ही देखने को मिला बेस्ट इंडीज और स्रिलंका के T20 मुकाबले में इस मुकाबले को बेस्ट इंडीज ने चार विकेट से जीत लिया एह मैच काफी रोमांचिक रहा इस एक मुकाबले में कई उतार चड़ाओ देखने को मिले जिसमें स्रिलंका की ओफिस फिनर अकीला धननजय ने अपने दूसरे ओबर में ही हैट्रिक लेकर बेस्ट इंडीज टीम को मुश्किल में डाल दिया था इसके बाद वह अपना तीसरा ओबर लेकर आये जिसमें बेस्ट इंडीज के कप्तान केरन पॉलाइड ने लगातार छे बॉलों पर छे छक के जड़कर पासा ही पलड़ दिया वे इंटरनेशनल T20 में युवराज सी के बाद लगातार छे छक के लगाने वाले दूसरे वैट्स मैन वन चुके हैं मैच में बेस्ट इंडीज ने टोच जीत कर पहले गेंदवाजी का फैसला किया था इसके बाद स्रीलंका टीम ने 20 ओवर में 9 विकेट पर 131 रन ही बनाई थे जबाब में बेस्ट इंडीज ने 13.1 ओवर में 6 विकेट गवा कर 134 रन बनाते हुए मैच अपनी नाम कर लिया इस मैच के पिलेर ओप दा मैच पॉलाड ने 11 बॉल पर 38 रन बनाई जिसमें सांदार 6 बॉलों पर 6-6 भी सामिल है 132 रन के टार्गेट का पीछा करने उतरी बेस्ट इंडीज टीम ने 3 ओवर में बिना विकेट गवाए 48 रन बनाकर तेश रुवात की थी सेरी लंका ने दूसरे ओवर से ही इस पिनर अकीला को लगा दिया था उन्होंने अपने दूसरे और पारी के चोथे ओवर की दूसरी तीसरी और चोथी बॉल पर हैट ट्रक लिए अकीला ने यूविन लुईस 28 क्रिस गैल और निकोलस पूरन को पविलियम भेजा गैल और पूरन खाता भी नहीं खोल सके बेस्ट इंडीज की टीम को 16 ओवर में 14 रन की आवश चकता थी इसके बाद अंगले ओवर में बानिंदू हसरंग ने लेंडल सिमंस को पविलियम भ चक्के लगाकर इसकोर चार विकट पर अंठान विरन तक पहुचा दिया यहां से मुश्किल में घिरी टीम जीत के करीब पहुच गई पॉलाइड इंटरनेशनल मैच में एक ओवर में 6 चक्के लगाने वाले वल्ड के तीसरे बैट्समैन बन गए हैं इससे पहले साउस अंडे वल्ड कप में नीदरलेंड के खिलाब एक ओवर में 6-6 लगाए थे इसी साल दूसरी उपलमदी भारती वल लिवाज युबरास सीन ने हासिल की थी उन्होंने 2007 के T20 वर्ड कप में इंगलेंड के तेज गयंदवाज स्ट्वेट ब्राड के ओवर में 6 वालों पर 6 च वाजा कर दिये हैं खेल जगत के ऐसी जानकारियों के लिए आज यह आप हमारे चैनल भारत प्लस को सब्सक्राइब करें आप देख रहे हैं भारत प्लस देश की बाप